आएए मैं चाहता हूँ के हमारे कुछ मुकामी शोरा है वो अपने मुक्तसर कलाम पेश करके इस मुशायरे को महमान शोरा के हवाले कर दें आएए इसी ख्याल से मैं बगएर किसी तमहीद के जनाब मुम्ताज अनवर को इन चार मिस्रों से आवाज देना चाहता हूँ के वरक इनसानियत के खोलता है अदब की चाशनी फिर घोलता है जहां बैठे हुए मिल जाएं शायर वहीं उर्दू का लहजा बोलता है जनाब मुम्ताज अनवर माइक पर मुदरा मज़राद आज के इस खुबसूरत मुशायरे में एक शिकायत मिल रही है कि माइक खुब अच्छा नहीं है जरा बेस दीजिए आप माइक में पढ़ने वाले की शिकायत है कि माइक खुब अच्छा नहीं है थोड़ा बेस दीजिए ताके पढ़ने वाले का मूट बने माइक बहुत बड़ा रोल अदा किया करता है और अपने शौरा कराम से मैं कहूंगा कि वो भी कमज कम तवज्ज़ दें और जैसा कि हुक्म है कि अख्तिसार से काम लिया जाए मैं बिल्कुल अख्तिसार से काम लूँगा एक कता एक कता और उसके बाद एक कता और उसके बाद एक नज़ पहले मैं चार मिसरे अर्ज़ करता हूँ हाँ अब ठीक है बहुत बहुत शुक्रिया अब ठीक है यहां से मैं चार मिसरे अर्ज़ करता हूँ देखी अगर किसी तरह अपनी बात मैं आप तक पहुँचा सका तो मैं समझूगा कि मेनत किसी काम आई कि हमें क्या नापना हम तो अलग पहचान रखते हैं हमें क्या नापना हम तो अलग पहचान रखते हैं महबत और वफादारी में उची शान रखते हैं हमें क्या नापना हम तो अलग पहचान रखते हैं महबत और वफादारी में उची शान रखते हैं और कहां तक हम वतन से दोस्ती का दे सबूत आखिर हम अपने दिल की हर धड़कन में हिंदुस्तान रखते हैं कहां तक हम वतन से दोस्ती का दे सबूत आखिर हम अपने दिल की हर धरकन में हिंदुस्तान रखते हैं और चार मिसरे यहां से और के तेरी साजिष की तहरीरें पसे दिवार पढ़ता हूं स्यासत मैं तेरा चहरा नहीं किरदार पढ़ता हूं तरी साजिश की तहरीरे पसे दीवार पढ़ता हूँ सियासत मैं तेरा चेहरा नहीं किरदार पढ़ता हूँ ना जाने क्यो मुझे हर आदमी हैरत से तकता है मैं बैठे रेल में उर्दू का जब अखबार पढ़ता हूँ नजाने क्यों मुझे हर आदमी हैरत से तकता है मैं बैठे रेल में अर्दू का जब अखबार पढ़ता हूँ मैं बैठे रेल में अर्दू का जब अखबार पढ़ता हूँ एक मतला एक शेयर के मेरे वजूद को वो जो मिटा के आया है मेरे वजूद को वो जो मिटा के आया है मेरे ही नाम की तख्ती लगा के आया है मेरे वजूद को वो जो मिटा के आया है मेरे ही नाम की तख्ती लगा के आया है और नुमाईशों में ही मसरूफ उसको रहने दो नुमाईशों में ही मसरूफ उसको रहने दो नया नया वो अरब से कमा के आया है और उसके बाद एक शेर इशारा मैं कर रहा हूँ समझना आपका काम कि है उसके खून में शैतानियत का जहर भरा है उसके खून में शैतानियत का जहर भरा या और बात वो गंगा नहा के आया है या बात है वावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावा तोफ़ा कौन देखेगा गरिब इनसान के बच्पन का तोफ़ा कौन देखेगा और हर एक शहरी अगर इस मुल्क का हुश्यार हो जाए सियासत तू बता तेरा तमाशा कौन देखेगा हर एक शहरी अगर इस मुल्क का हुश्यार हो जाए सियासत तू बता तेरा तमाशा कौन देखेगा यहां से मैं एक नज़ पेश कर रहा हूँ बड़ी संजीद्गी से नज़ बाप तक पहुँचनी चाहिए एक एक मिस्रे पर तवज्जो चाहता हूँ कि कल रात मेरे खाब का सुन लो ये अक्तिबास कल रात मेरे खाब का सुन लो ये अक्तिबास घर मेरे आए राम जी होकर बड़े उदास कहने लगे वतन में दोहाई है किसलिए मजभब के नाम पर ये लड़ाई है किसलिए कल रात मेरे खाब का सुलो ये इक्तिमास घर मेरे याए राम जी होकर बड़े उदास कहने लगे वतन में दो आई है किसलिए मजभब के नाम पर ये लड़ाई है किसलिए क्यों चल पड़े हैं देश में हंगा में इस कदर क्यों चल पड़े हैं देश में हंगा में इस कदर करना नहीं जो चाहिए करके देखा दिये तुम ना कही बचाने में सर भी कटा दिये बच्चे जिने मैंने कभी देखाता प्यार से तुमने उन्हें भी छोड़ा नहीं लूट मार से हैं दुखतराने हिंद मेरे दर्दमंद की या फेकी हुई हड़ियां हैं शर पसंद की करना नहीं जो चाहिए करके दिखा दिये तुम ना कही बचाने में सर भी कटा दिये मैं जानता हूं जोर ये खुद ही के लिए है सारा ये खेल मुल्क में कुरसी के लिए है मैं जानता हूँ खेल ये खुद ही के लिए है सारा ये खेल देश में कुरसी के लिए है लेकिन मैं अपने भात को दूँगा यही पयाम रावन का खेल करते हो तुम लेके मेरा नाम दिल को जो बाटती है वो तन्जीम छोड़ दो इस मुलक में इनसानों की तक्सीम छोड़ दो सब हो गए हैं खोक ले फिक्रे बुआश पर कब मैंने कहा था मेरा मंदिरो लाश पर मंदिर के नाम पर मुझे नफरत ना चाहिए लाशों के ढेर पर ये अबादत ना चाहिए